हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई यूटूब चनल आपका रिद ब्लॉग तो आज हमें मौजनपत के कुसल चिकित सक्वा बेहतर सुविधा यूग्थ हॉस्पिटल प्रकास हॉस्पिटल एवं ट्रामा सेंटर में प्रकास हॉस्पिटल को एने बीएच के सभी मानकों पर खरा उतरने पर एने बीएच के तहत सार्टिफिकेट भी प्राप्त हुआ है आज हम बात करेंगे प्रकास हॉस्पिटल के वरिष्ट आर्थोपेडिक सर्जन डॉक्टर अकलेज कुमार बर्नवाल सर्च से जिन्होंने एक महिला का कुला प्रत्यारों पर किया है जिससे हो महिला चल फिर सकती है और अपना पूरा काम कर सकती है आईए मिलते हैं पहले उस महिला से फिर मिलते हैं डॉक्टर साब से क्या नाम है आपका साधना कहां की नेने वाली हैं आप कैसे चोट लगी थी आपको चलक रणी साड़की में तर बुगी दिखाया था ने पहर को बनारस बनारस दिखाया था वा प्रेशन भी हुआ था ठीक हो गई बनारस दिखा के फिर क्या की गोरपूर दिखाई गोरपूर भी दिखाई और आजमगड भी दिखाई उसके बार फिर कहां आई हो अच्छा यहां भी आपरेशन हुआ कौन से स्कीम में आपरेशन हुआ अच्छा किसी चीद का प्रेशन हुआ कुल्हा तुम्हारा बदल दिया गया और अपने कुल्हा लग गया अब तुम कैसी मसूस कर रही हो ठीक है बढ़ियां ठीक हो चल फिर ले रही हो मैं डॉक्टर अकलेश बरनवान, MS Orthopedics Joint Replacement Orthoscopic Specialist रखास होस्पिटल सहाधर उरा मोग हमारे होस्पिटल में यह मरीज आई थी कि एक महिने पहले इनका ओप्रेशन देर्ट खाल पहले मनारस में हुआ था कुल्हे का लेकिन वह अपने पैरों पे कभी चल नहीं पाई पैरसान होके इनोन गुरग पुर आजम गौर्ड मौव कई डॉक्टरों को कंसल्ट किया लेकिन इनका इलाज नहीं हो पाया फिर यह हमारे होस्पिटल प्रकास होस्पिटल में आई इनके कुल्हे का सफल ओप्रेशन आईश्मान भारत के अंतर्गत किया गया अब यह मरीज अपने पैरों पे चलने में समर्थ है और बहुत ही खुस है मोज जैसे छोटे जिले में भी हम लोग घुटना कुल्हक्त तेर उपर के का ओप्रेशन करते हैं लिगमेंट के सरजी करते हैं जो मरीज इन सब ओप्रेशन के लिए बड़े सहरों में जाते हैं अब उनका इलाज यहीं पर हो सकता है तो इस सोधाओं के लिए हम प्रकास होस्पिटल और परिवार को बढ़ाई देते हैं और ऐसे ही अच्छे कम यहां होस्पिटल मेंडो करते रहेंगे नमस्कार मैं डाक्टर मरीज कमारा डारेक्टर प्रकास होस्पिटल ट्रामा सेंटर डाक्टर अकलेज बरनवाल और उनकी पूरी टीम को सफल कुल्या प्रतरोपन की हादिक बढ़ाई देता हूँ और आश्मान के तर्थ हमारे आस्पिटल में जो भी मरी जाएंगे उनका इसी तरह से निसुल और सफल इलाज किया जाएगा बहुत बहुत बढ़ाई हो जाट साम धन्यवाद